हेलो फ्रेंड, नमस्कार। Priya spicy kitchen में आप सभी को स्वागत है। आज हम बनाएंगे आलू के कचौड़ी, चटपटा क्रिस्पी क्रंची आलू के कचौड़ी, बाजार जैसी क्रिस्पी क्रंची बनने वाले हैं आलू के कचौड़ी। चलिए अब रेसिपी हम शुरू करते हैं। अगर रेसिपी अच्छी लगेगी तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो अभी तक आप सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को क्लिक कर दीजिएगा अगली वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए। चलिए अभी रेसिपी हम शुरू कर लेते हैं। पहले हम आटा लगाएंगे। मैं इधर मैदा में कचौड़ी बनाने वाली हूँ तो दो कप मैदा ऐड कर रही हूँ। गेहूँ का आटा का भी बना सकते हो, वो भी बहुत ही क्रिस्पी बनेगी इस तरह से। इधर मैं कप में माप कर रही हूँ, आपके पास कटोरी है तो कटोरी भी माप कर सकते हैं। और नमक डाल रही हूँ स्वाद अनुसार। और इधर एक चम्मच मैं अजवाइन ले रही हूँ और उसको हाथ में हम थोड़ा सा क्रश कर लेंगे। उसके बाद हम डालेंगे इस तरह से हाथ से लीजिए, थोड़ा सा इस तरह से मसल दीजिए और डाल दीजिए। और दोनों चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। ऑयल डालेंगे क्रिस्पी के लिए। मैं इधर दो से तीन चम्मच बड़ी चम्मच ऑयल ली हूँ, उसको हम डाल देते हैं और आटा के साथ अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेते हैं। ऑयल हमारा अच्छी तरह से मिक्स होना चाहिए। हाथ से आप इस तरह से पकड़ोगी तो आपका आटा है जो तो बाइंडिंग बन जाएगी, तो पता चल जाएगा जो हमारा ऑयल परफेक्ट है। अभी थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम आटा लगा देते हैं और सॉफ्ट डो बना देंगे। जैसे रोटी में हम डो बनाते हैं ना, बस इसी तरह ही डो बना देंगे। अभी ये हमारा डो बन के ऑलमोस्ट तैयार हो गई है। मैं सॉफ्ट बना दी हूँ डो, ये देखिए। और उसको हम अभी साइड कर लेंगे और आलू मसाला भी तैयार करेंगे। ये मैं दो बॉयल आलू ली थी, उसको ठंडा कर ली हूँ, उसको हम ग्रेट कर लेंगे। कोई लम्स नहीं रहना चाहिए, कचौड़ी हमारा फट जाएगी, तो इसलिए मैं ग्रेट कर ले रही हूँ। ये हमारा आलू ग्रेट हो गई है। उसमें थोड़ा सा पैन में ऑयल डाल रही हूँ। आलू मसाला तैयार करेंगे तो हाफ टी स्पून जीरा जीरा मैं डाल रही हूँ, गोटा जीरा। वन टीस्पून हम धनिया पाउडर डालेंगे, वन टीस्पून हम डालेंगे जीरा पाउडर और वन टीस्पून लाल मिर्ची पाउडर। सारी चीज़ों को हल्का सा फ्राई कर लेते हैं। मैं इधर डाल रही हूँ हरा धनिया।
उसको भी हम मिक्स कर लेते हैं। जो आलू में तैयार करके रखे थे ना, उसको हम डाल देते हैं। आलू में ऑलमोस्ट मैं नमक डाल दी हूँ हाफ़ टी स्पून। आपका हिसाब से आप नमक डालिएगा। इधर हम सारे मिक्स कर लेते हैं और वन टीस्पून आमचूर के पाउडर और वन टीस्पून में इधर बेसन डाल रही हूँ। जो आलू में जो नमी होगा ना, वो सारे ख़त्म हो जाएगी और हमारा आलू जो ड्राई बन जाएगी, कचौड़ी बहुत ही अच्छी बनेगी। अब कचौड़ी में हमेशा जो आलू मसाला तैयार करेंगे उसमें थोड़ा सा बेसन ऐड कर लेंगे, आपका कचौड़ी क्रिस्पी बनेगी। ये देखिए आटा हमारा तैयार हो गई है। उसको हम छोटे छोटे रुई बना देंगे। ये मैं रुई बना के तैयार कर दी हूँ। तो उसको हम इस तरह से एक रुई हाथ से लीजिए, इस तरह से दोनों हाथ से दबाइए। ध्यान रखिए बीच का हमारा मोटा रखना है, साइड में हमारा पतला कर देना है। इस तरह से बना दीजिए। बीच से हम स्टफिंग भर लेंगे, आलू का स्टफिंग देंगे और उसको हम अभी बंद कर देते हैं। इस तरह से चारों एक साथ ले लीजिए, इस तरह से घुराइए। जो बच गया है तो आप उसको निकाल सकते हैं, नहीं तो इस तरह से दबा दीजिए। ये बीच का थोड़ा सा दबाइए और साइड में इस तरह से दबाइए। बीच से दबाने से जो बीच का आलू है चारों तरफ से हो जाएगी। उसके बाद आप चारों तरफ से हल्का हल्का हाथ से दबाइएगा। ये हमारा कचौड़ी बन के ऑलमोस्ट तैयार हो जाएगी। ये देखिए कचौड़ी बन के तैयार हो गई है। और दूसरा भी बना देते हैं। सेम प्रोसेस में हम बना देंगे। इस तरह से हाथ से लीजिए और घुमाइए। बीच का हम थोड़ा सा मोटा रखना है और चारों तरफ से पतला रखना है और स्टफिंग भरना है और बंद कर दीजिएगा। बहुत ही आसानी से इस तरह से बन जाएगी। आपका बेलन भी नहीं लगेगी। इस तरह से हाथ से बना दीजिएगा। इस तरह से आप चार पांच कचौड़ियाँ बनाइए और उसको फ्राई कीजिए और बाद में दूसरा बना दीजिएगा। ये अच्छी रहती है, कचौड़ी नहीं सूखती है और टाइम का भी बचत हो जाती है। ये हमारा कचौड़ी ऑलमोस्ट बन के तैयार हो गई है। अब उसको हम फ्राई करेंगे। ये देखिए ये बन के तैयार हो गई है। अभी हम चलिए फ्राई करते हैं। गैस में ऑलमोस्ट मैं तेल गरम कर दी हूँ कढ़ाई में। अब उसको हम डालेंगे कचौड़ियाँ। एक एक करके सारे कचौड़ी डाल देते हैं।
आपके कढ़ाई में जितना भी जगह है उसी हिसाब से आप कचौड़ी डालिए, ज़्यादा ही डलिएगा। ये देखिए मैं तो एक साथ में चार पाँच ही डाल दूँगी कचौड़ी। इससे अच्छा होगा कि कचौड़ी आपका एक साथ ही फूलेगी, एक दूसरे के सहायता से बहुत ही अच्छी और क्रिस्पी बनेगी और टाइम का बचत भी हो जाएगी। मैं इधर चार पाँच कचौड़ियाँ डाल रही हूँ एक साथ में और एक डाल देते हैं। अभी उसको हम टच नहीं करना है, कुछ भी नहीं करना है, एकदम पलटी भी नहीं करना है। जब एक साइड हो जाएगी, फूल के ऊपर आ जाएगी तो दूसरे साइड को हम पलटी करेंगे, नहीं तो अभी हाथ भी नहीं लगाना है बाबा। ये देखिए हमारा कचौड़ी फूल के ऑलमोस्ट ऊपर आ गई है। अभी हम उसको नहीं पलटी करेंगे, नीचे का तरफ हो जाएगा तब हम उसको पलटी करेंगे। ये हमारा नीचे का तरफ ऑलमोस्ट हो गई है तो दूसरा साइड हम पलटी कर लेते हैं। ये देखिए कचौड़ी हमारा फूल गई है अच्छी तरह से। तो इस तरह से आप पलटी कर दीजिएगा। इस तरह से आप पलटी कर करके फ्राई कीजिएगा। जब का आपका गोल्डन कलर नहीं आ जाएगी, डीप कलर, तब तक। ये थोड़ा सा कलर हमारा कम है और थोड़ा सा डार्क होने तक हम उसको फ्राई करेंगे। ये देखिए कचौड़ी का बहुत ही अच्छी कलर आ गई है, कितनी खूबसूरत लग रही है और फूल के भी बहुत ही फुला फुला कचौड़ी बन के तैयार हो गई है। उसको हम प्लेट में निकाल देते हैं अभी। ये देखिए ये हमारा कचौड़ी बन के ऑलमोस्ट तैयार हो गई है। आलू का कचौड़ी, चटपटा आलू का कचौड़ी क्रिस्पी। ये मैं तोड़ के आपको दिखाती हूँ। ये देखिए कितनी अच्छी और कितनी क्रिस्पी बनी है हमारा आलू का कचौड़ी। इस तरह आप घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कैसा बना है। ये देखिए कितनी क्रिस्पी बनी है, आसमान से ही टूट जाती है। अगर रेसिपी आपको अच्छी लगेगी तो लाइक कीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।